अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं CookandBakes YouTube channel. उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ अमान में रखे। आज मैं आप लोगों के लिए Gaint Mac Pizza की रेसिपी लेके आई हूँ। बहुत ही मज़े का और सुपर यमी पिज़्ज़ा होता है। आज ऑर्डर था तो सोचा इस पिज़्ज़ा की रेसिपी आपके साथ शेयर करती चलूँ, लेकिन रेसिपी से पहले आपने जल्दी से जाना है और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है, मेरी वीडियोस को लाइक करना है और बेल आइकन का बटन दबाना नहीं भूलना ताकि आने वाली हर नई रेसिपी इजीली आप तक पहुंच सके। आप भी कह रहे होंगे कि ये खाली बाउल सामने पड़ा है, तो अभी चलें अब रेसिपी स्टार्ट करते हैं। इसके अंदर Ingredients ऐड करते हैं। अच्छा, बाउल में मैं जो है वो फ्लोर ऐड करूँगी। तीन कप मैंने जो है वो मैदा लिया है, तीन कप मैं मैदा ऐड करूँगी। भर के आपने तीन कप जो है वो मैदा ऐड करना है और एक खाने का चम्मच इसके अंदर चीनी जाएगी, एक चाय का चम्मच इसके अंदर नमक जो है वो मैं डालूँगी और एक खाने का चम्मच ही वन टेबल स्पून इंस्टेंट यीस्ट इसके अंदर जाएगी और टू टेबल स्पून जो है वो इसके अंदर मैं olive oil डालूँगी। आपके पास olive oil नहीं है आप मत डालें, लेकिन इस पिज़्ज़ा में olive oil ही डलता है। कोशिश करें अगर olive oil है तो आप olive oil ही डालें, टू टेबल स्पून। अब हम Ingredients को जो है वो मिक्स करेंगे और नीम गर्म पानी से जो है मैं इसको गूंदूंगी, अच्छे से मिक्स कर लूँगी। जी नाजरीन देखें, dough हमारी ना ज़्यादा सख्त है और ना नरम है ज़्यादा। इसको मैंने मिक्स कर लिया। अब मैंने इसको फ्लोर पे रखा और मैं इसको इस तरह हाथ की मदद से जो है वो गूंदती जा रही हूँ। आपने अच्छे से बिल्कुल इसी तरीके से जो है इस dough को गूंदना है और तकरीबन पंद्रह मिनट आपने इस तरह गूंदते रहना है। इसके बाद देखें मैंने बाउल में गूंद के जो है उसको रख दिया। अब मैं इसको राइस करने के लिए रख दूँगी। अब हम अपने जो filling है पिज़्ज़ा की उसकी तैयारी करते हैं। इसके लिए मैंने 200 ग्राम जो है वो boneless chicken लिया है, इसको मैंने क्यूब्स में काट लिया। एक कप मैंने एल्बो शेप Macaroni ली, बॉईल कर ली, वन थर्ड बॉईल की। दो अदद मैंने प्याज लिए और जो है वो मैंने ये slice cheese ली है। आपके पास मोज़रेला cheese है श्रेडेड, आप वो ले सकते हैं, हाफ़ कप। एक चाय का चम्मच नमक लिया है, एक चाय का चम्मच oregano leaves, half teaspoon जो है वो chicken powder, one teaspoon red chilli powder, one teaspoon tikka masala, इसकी रेसिपी मेरे चैनल पे है, one teaspoon garlic powder, one teaspoon chilli flakes और इसके अंदर जो है वो जाएगा half teaspoon black pepper और वन टेबल स्पून जो है इसके अंदर vinegar जाएगा। वैसे तो ये इटालियन रेसिपी है तो इटालियन पीपल जो हैं वो वाइन यूज़ करते हैं। हम वाइन यूज़ नहीं कर रहे, इसलिए उसकी जगह हम इसके अंदर वन टेबल स्पून जो है वो विनेगर यूज़ कर रहे हैं। अब मैंने प्याज को चॉप कर लिया और मैंने थ्री टेबल स्पून ऑयल लेके उसको मैंने प्याज में डाल दिया। अब मैं जो है वन टेबल स्पून इसके अंदर बटर ऐड करूँगी, थ्री टेबल स्पून ऑयल और वन टेबल स्पून बटर। आपने प्याज को सोते करना है, ज़्यादा ब्राउन नहीं करना, ठीक है। अब इसके अंदर हम chicken डाल लेंगे। chicken डालने के बाद इसको इतना फ्राई करना है कि chicken का पानी ड्राई हो जाए। chicken का पानी जब ड्राई हो जाएगा तो फिर हम इसके अंदर vinegar ऐड करेंगे। vinegar ऐड करने के बाद इसको आपने अच्छे से मिक्स करना है। बहुत मज़े की खुशबू आ रही है अभी से ही। अब इसके अंदर जो है आ, मैं टू टेबल स्पून flour add करूँगी मैदा। मैदा मैंने इसी वक्त इसमें ऐड कर दिया है। टू टेबल स्पून मैं इसके अंदर मैदा डालूँगी और इसको जो है वो अच्छे से मिक्स करके उसके बाद मैं इसके अंदर स्पाइस सारे जितने भी मैंने आपको बताए थे स्पाइसेस ऐड कर दूँगी और इसको दो से तीन मिनट अच्छे से फ्राई करूँगी ताकि सारे मसाले जो है वो chicken में शामिल हो जाएं। उसके बाद मैं Macaroni जो है वो इसके अंदर डालूँगी और इसको दो से तीन मिनट फ्राई करूँगी। और उसके बाद जो है एक कप मैं इसके अंदर दूध शामिल कर दूँगी और तेज़ आंच पे इसको थोड़ा सा पकाऊंगी क्योंकि फ्लोर ऑलरेडी इसके अंदर शामिल है तो वो गाढ़ा जो है वो ग्रेवी बन जाएगी, वाइट सॉस बन जाएगी। उसके बाद ये slice cheese जो है वो मैं इसको तोड़ के इसके अंदर ऐड करूँगी और चीज़ी सा Macaroni हमारी जो है मैक एंड चीज़ रेडी है। अब इसको मैं ठंडा कर लूँगी और इधर देखें फोर्टी मिनट्स राइस होने के बाद हमारी dough रेडी है। अब मैंने ये पिज़्ज़ा पैन ले लिया है, इसकी आप देखें हाइट ज़्यादा है, इस तरह हाइट वाला आपने पैन लेना है। और मैं तकरीबन 300 ग्राम जो है मैंने इसका पेड़ा लिया है और उसको मैंने इस तरह इसके अंदर स्प्रेड कर दिया है। साइडों से आपने इसको थोड़ा सा ऊंचा रखना है। अब मैं पिज़्ज़ा सॉस जो है वो इसके ऊपर स्प्रेड करूँगी। आपने पिज़्ज़ा सॉस को स्प्रेड कर देना है इसके ऊपर और फिर अच्छे से साइडों पे भी, इसके किनारों पे भी आपने पिज़्ज़ा सॉस लगाना है। और फिर इसके ऊपर जो है मैं cheese श्रेडेड जो पिज़्ज़ा cheese है, मोज़रेला और cheddar cheese है, वो मैं थोड़ी सी इसके ऊपर डाल दूँगी। डालने के बाद जो हमारा मैक एंड चीज़ का मिक्सचर है वो मैं डाल दूँगी और इसके ऊपर दोबारा जो है वो बाकी की चीज़ डाल दूँगी। इस पिज़्ज़ा में तकरीबन पूरा एक कप, एक से डेढ़ कप जो है वो पिज़्ज़ा cheese लगी है। जितनी चीज़ होती है ज़्यादा मज़ा आता है। अच्छा, cheese डालने के बाद इसके ऊपर oregano leaves डालूँगी और इसको जो है वो आ, देखें कितना ज़बरदस्त सा अभी भी लग रहा है, लेकिन इसको मैं राइस करूँगी पहले। इसको तकरीबन आपने 20 मिनट दोबारा रख देना है ताकि ये राइज़ हो जाए, डबल होके बाकी सब Ingredients जो है इसके अंदर मिक्स हो जाएं। जब राइज़ हो जाए तो बेकिंग से पहले इसके ऊपर साइडों पे जो है वो मैं सेसमी सीड्स जो है वो डाल दूँगी, तिल। अगर आपके पास तिल नहीं है तो आप कलौंजी भी डाल सकते हैं, इसका बड़ा मज़े का फ्लेवर आता है। और अब हम इसको 250 पे जो है वो बेक करेंगे तकरीबन ten eight to ten minutes के लिए। और ये देखें नाजरीन, हमारा ज़बरदस्त सा पिज़्ज़ा जो है बेक हो चुका है, बहुत ही मज़े का लग रहा है। दिखा इसलिए नहीं सकती कि ये ऑर्डर था और ऑर्डर को हमने इसी तरह ही डिलीवर करना है। और फीडबैक इसका बहुत अच्छा मिला, बहुत कस्टमर्स को बहुत पसंद आया। तो आपने मेरी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना है और मुझे बताना है कि मेरी आज की रेसिपी आपको कैसी लगी। रेसिपी देखने का बहुत बहुत शुक्रिया।